जो सजा सुनाई गई है दो वरस की वो एक्सेसिब मालूम पड़ती हैं क्योंकि राजमीत में लोग जब भासन देते हैं तो बाद बिवार टीका टिपनी इस तरह के सब्द प्रयोग होते रहते हैं ये कोई पहली और आखरी घटना नहीं है उस पर दो साल की सजा मुझे ज़ बड़े नेता बाजपेई जी ने बड़ा अच्छा कहा है कि छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता है अगर अदालत ने निर्णे दे भी दिया तो सदस्या को सदस्यता को छोड़ दिया जाना चाहिए था उनको कम से कम इतना उसर दिया जाना चाहिए था कि वो उपरी अदा लेकिन फिर वही बात में दुहराऊंगा आप सरकार में हैं आपको मन बड़ा रखना चाहिए छोटे मन से बड़े नहीं बन सकते हैं और यह बात मैं नहीं आधर्निय बाजपईजी ने कहा है और तीसरी बात कॉंग्रेस के लिए यह कहूंगा कि आप दुखित हैं आपको लगता है कि आपके साथ गलत हुआ है वो ठीक बात है लेकिन आप पुलिटकल पार्टी है मेरा अपना मानना है कि कॉंग्रेस में ज्यादातर लोगों को आज भी इस बात का एहसास ही नहीं है समझ ही नहीं है कि what they are up against उनको पता ही नहीं है कि उनक या पार्लेमेंट तक मार्च कर देना उससे तो राजनितिक लड़ाई आप नहीं लड़ सकते राजनितिक लड़ाई तो गाउं में लड़ी जाएगी जमीन पर लड़ी जाएगी गलियों में लड़ी जाएगी बूत पर लड़ा जाएगा जब तक आप वहां पर नहीं दि इतनी नहीं है कि जब आप परेसानी में हो तो ट्विटर पर आके बोल दीजिए और ट्विट कर दीजिए और प्रेस कॉंफरेंस कर दीजिए जैसे पूरे देश में एक लाग से ज्यादा पंचाय थी कल कितने पंचायतों में कॉंग्रेस के वरकर खड़े होकर या बैठ कर इ में कल मैं 20 किलंडर चलका है मुझे तो कहीं कोई कॉंग्रेस का कोई वरकर कोई सवर्थक ऐसा नहीं दिखा जो इस बात को लेकर जंता के बीच में हो रोड़ पर हो सड़क पर हो तो मेरा ऐसा मानना है कि कॉंग्रेस को या जो भी विपक्षी दल है अगर आपको लड़ाई रख सकते हैं उससे थोड़ा हो हला भी होगा लेकिन जब तक आप बात जाओं तक नहीं पहुंचाएंगे लोगों को अपने साथ इस मुद्धे पर नहीं जोड़ेंगे और वो